भारती जन्ता पार्टी का जो गोशना पत्र है नई बोतल में पुरानी दवाई बीचने का काम भारती जन्ता पार्टी का रही है भाजबने आपले जाहिर नामे समान नागरिक संहीता कलम 370 चे निराकरण आयोद्दे मधिल राम मंदिरा से निर्मान ब्रश्टा चार या गोश्टी ना प्राधन्य दिलाए पत्रकराण शी बोलताना राष्ट्रवादी कॉंग्रिस पक्षाचे प्रवाक्ता नवाब मलिक यानी भाजबने जाहिर नामे वर टिकास्त्र सोड सांगितल कि आपले जाहिर नामे भाजबने आर्थिक, सामाजिक, शैक्षनिक, राजकी अक्षेत्र या मुद्यान वर भर दिलेला नाहिये, त्यामले भाजबने भाजबने जाहिर नामा मंजे नविन बाटली जुने उशद असाथ इस देश में एक तरफ तो पॉमन सिविल कोड की नाम पर उनकी जो रिलीजिस पैचान है, जो अधिकार constitutionally उन्हें दिया गया है, उनको खतम करने की बात करती है, और दुसरी तरफ भारती जनता पार्टी कहती है, कि हम मधरसों का modernization करेंगे, दुसरी तरफ उर्दू के वि पारिकरम पिछले 10 सालों में जो दिये गए, वो गुजरात की धरती पे जब उसे क्यों नहीं अमल करते सवाल किया गया, तो उन्हें ने कहा opportunity to all, appeasement for none इस तरह बोलकर, 10 सालों तक सारे मुसल्मानों के और minorities की जो भी इसकी में थी, वो गुजरात में उन्हें ने रोकने का काम किया है, हमें लगता है, एक तरफ वो appeasement की बात करते हैं, दुसरी तरफ minority इसकी पहचान को खतम करके, RSS के हिंदू राष्ट का एजिंड़ा वो लागू करना चाहते हैं मराठी आरक्षणा बदल नवाब मलिक यन्नी आगाडी ची बाजो स्पष्ट करत सांगित ले कि मराठा आरक्षणा प्रती आमता निकश स्पष्टा है मराठा आरक्षण को लेके पार्टी हमेशा से उसकी भूमी का इसपस्ट रहिए हमने इस देश में जो आर्थिक के निकस के आधार पे लोगों को भी आरक्षण दिया जाए इस तरह की बात हमेशा कहिए महराश्ट में मराठा समाज है उसे आरक्षन मिले लेकिन सेक्षनिक और नोक्रियों में मिले पॉलिटिकल आरक्षन ना मिले इसके हम हमी सब पक्षितर हैं उसके लिए राने समीत की का गठन हुआ है और चुनाओ के बाद हमें पेक्षा है कि मुसल्मान और महराठा दुनो समाज की आरक्षन के लिए महाराज सरकर विसेशकर निर्ण लिगी।